एक बार की बात है, एक जंगल में एक शेर रहता था। एक बार गर्मियों के दिनों में शेर पेड़ की छांव के नीचे आराम कर रहा था। तभी वहां एक चूहा आकर उछल कूद करने लगा। चूहे की उछल कूद से शेर की नींद खराब हो गई और उसने झपटकर चूहे को पकड़ लिया। चूहे को अपने पंजे में पकड़कर शेर ने कहा, मूर्ख चूहे, तूने मेरी नींद खराब की, इसके लिए तुझे कड़ी सजा मिलेगी। ये सुनकर बेचारा छोटा सा चूहा डर के मारे कांपने लगा। अपनी जान खतरे में देखकर चूहे ने कहा, महाराज कृपा कर मुझे छोड़ दीजिए, जरूरत पड़ने पर मैं आपके काम आ सकता हूँ। चूहे की बात सुनकर शेर को बड़ी हंसी आई। शेर ने सोचा कि यह पिद्दी सा चूहा मेरे किस काम आएगा। बहरहाल शेर ने चूहे पर दया करके चूहे को जिंदा छोड़ दिया। एक दिन उस जंगल में एक शिकारी आया। शिकारी ने जंगली जानवरों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया, जिसमें गलती से शेर फंस गया। शेर ने जाल से निकलने की बहुत कोशिश की, परंतु वह जाल काटने में असफल रहा। इसके बाद शेर जोर जोर से दहाड़ने लगा। शेर की दहाड़ चूहे के कानों तक पहुंची। शेर को आवाज़ सुनकर चूहा वहां पहुंचा जहां शेर जाल में फंसा हुआ था। इसके बाद चूहा जाल को काटने लगता है। कुछ समय बाद ही चूहे ने अपने नुकीले दांतों से जाल को काटकर शेर को जाल से मुक्त कराया। इसके बाद शेर ने चूहे को धन्यवाद दिया और दोनों हमेशा के लिए अच्छे दोस्त बन गए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि आवश्यकता पड़ने पर हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए।